पश्चिम बंगाल में Panchayat Chunav के नतीजे लगातार आ रही हैं। दूसरे दिन यानी कि बुधवार तक नतीजे आने का सिलसिला बना हुआ है। ग्राम पंचायत पंचायत समिति और जिला परिषद में सत्तारूढ़ पार्टी यानी कि TMC का जलवा देखने को मिल रहा है। वहीं इस चुनाव में जीत का दम भरने वाली BJP पस्त होती नजर आ रही है। पश्चिम बंगाल में हुए Panchayat Chunav में राजनीतिक दलों ने पूरा जोर लगाया था। जहां दीदी ने दावा किया था कि अब की बार TMC जाएगी जीत, तो वहीं BJP ने ममता को मुश्किल डालने के लिए दम भरा था। लेकिन अब जैसे जैसे नतीजे साफ हो रहे हैं, वैसे वैसे BJP की हवा निकल रही है, क्योंकि इस चुनाव में TMC का जलवा देखने को मिल रहा है। ग्राम पंचायत की तिरसठ हजार दो सौ उनतीस, पंचायत समिति की नौ हजार सात सौ तीस और जिला परिषद की नौ सौ अट्ठाईस सीटों पर हुए चुनाव के नतीजे में TMC समर्थक उम्मीदवारों की जबरदस्त जीत हुई है। आंकड़ों पर गौर करें तो Mamata Banerjee की पार्टी TMC ने तिरसठ हजार दो सौ उनतीस ग्राम पंचायत में से आधी से ज्यादा सीटें जीत ली है। BJP ने ग्राम पंचायतों की 9,621 सीटें जीत ली है और एक सौ उनहत्तर सीटों पर आगे चल रही है। सीपीआईएम ने 2,908 ग्राम पंचायत सीटें जीती है, छियासी सीटों पर आगे चल रही है। पंचायत समिति की बात करें तो TMC ने पंचायत समिति में 6,228 सीटें जीती हैं, जबकि 218 सीटों पर आगे चल रही है। वहीं कुल 928 जिला परिषद की सीटों में से अब तक 608 सीटों पर तृणमूल कांग्रेस की जीत हुई है। 180 सीटों पर TMC आगे चल रही है। BJP को अब तक 19 जिला परिषद की सीट पर जीत मिली, तो वहीं CPM दो सीटों पर जीत चुकी है और एक सीट पर आगे चल रही है। पश्चिम बंगाल Panchayat Chunav में मतगणना का दौर अभी भी जारी है। अभी पूरी तरह से रिजल्ट आने में वक्त लगेगा। आंकड़ों से साफ है कि चुनाव में TMC की बल्ले-बल्ले है। इस जीत से गदगद सीएम Mamata Banerjee ने कहा कि ग्रामीण बंगाल में हर तरफ TMC है। मैं लोगों को TMC के प्रति उनके प्यार, स्नेह और समर्थन के लिए धन्यवाद देना चाहती हूँ। इस चुनाव ने साबित कर दिया है कि सिर्फ TMC ही राज्य के लोगों के दिल में रहती है। अब Mamata Banerjee की खुशी तो लाजमी है, क्योंकि Panchayat Chunav को सभी दल इस बात के संकेत के रूप में भी देख रहे हैं कि 2024 के चुनाव में देश के इस हिस्से में हवा का रुख किस तरफ होगा। db live ki report.